Hello, it's Nidhi's bright bakery here. और आज मैं आपको सांता क्लॉज फेस बनाना सिखाऊंगी। सबसे पहले आपको केक के ऊपर एक रफ डाया बनाना है, रफ डाया एक स्केच बनाना है रफ आइडिया के लिए, जिससे कि आप जब फाइनल काम करें तो आपको थोड़ा सा इजी रहे फाइनल काम करते समय। ये देखिए, मैंने सबसे पहले कैप का सेक्शन बनाया। अब मैं उनके मुस्टैच, जहाँ पे मुझे उनका सांता क्लॉज का मुस्टैच होता है, वहाँ पे मैं वाइट क्रीम से ही बना रही हूँ। ये देखिए, उसके बाद थोड़ा सा आइस का स्पॉट मैंने ले लिया। ये this is just a rough idea. और अभी क्योंकि हम कलर अप्लाई करेंगे तो उसमें कुछ गड़बड़ हुई तो उसको इम्प्रूव करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, इसलिए आपने मेरे प्रीवियस केक्स में देखे होंगे कि मैंने आपको बोला था कि सबसे पहले इस तरह से एक रफ़ आइडिया लेते हैं। आपने वॉच किया होगा मेरा लूडो केक, उसमें भी मैंने इस तरह का टेक्निक आपको बताई थी। इस तरह से देखिए, मैंने थोड़ा थोड़ा सा उसमें एक आउटलाइनिंग एक बना ली है। नाउ अब मैंने इसके अंदर जेल की फिलिंग करूँगी। ये देखिए, ये मैंने रेड जेल इसके अंदर डाला। आपको भी इस तरह से उसके अंदर रेड जेल डालना है, एकदम से परेशान नहीं होना है, थोड़ा पेशेंस के साथ आप इसमें बनाते जाइएगा तो बहुत ही खूबसूरत केक बनेगा। और मैंने ये प्लास्टिक केक स्ट्रैप ली है, उससे मैंने जेल को स्मूथ कर लिया, क्योंकि सांता क्लॉज का ये रेड कलर जो फिक्स कलर्स हैं हमको उसी कलर्स को यूज़ करना है, इसलिए मैंने रेड लिया। और आप चाहें तो थोड़ा पैटर्न भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस पे फॉन्डेंट यूज़ कर रहे हैं तो आपको रेड कलर का फॉन्डेंट यहाँ पे उसको ग्राफ बना के कट करके पेस्ट करना होगा। मैंने जेल इसलिए बनाया क्योंकि हर किसी के पास फॉन्डेंट नहीं रहता। बहुत से हमारी होम बेकर्स हैं जिनके पास फॉन्डेंट नहीं रहता या हम घर में बना रहे होते हैं, तो इस तरह से जेल से बनाने पे वो उनका क्लियर बन जाएगा। ये देखिए, फिर जो केक पर मैंने अभी को वर्क कर रही हूँ, ये कैप का बॉर्डर है, क्योंकि वुलन कैप्स जो होते हैं उनका वुलन थ्रेड जो है उसका दिखे, इसलिए मैंने इस तरह का पैटर्न यूज़ किया जिससे कि उसके बॉर्डर दिखे। अब मैं फेस के सेक्शन पे काम कर रही हूँ। इसमें मैंने ऑरेंज जो आपके बटर स्कॉच का शेड होता है उसको मैंने बनाया है। इस तरह से उनका फेस का एक कलर दे सकूँ। यहाँ भी मैं वही टेक्निक यूज़ करूँगी, स्ट्रैप से इसको स्मूथ करना। थोड़ा पेशेंस के साथ आपको ये काम करना है।
ये आप देख रहे होंगे, ये अभी तो मैंने फास्ट फॉरवर्ड किया है, बट आपको फास्ट फॉरवर्ड नहीं, थोड़ा सा पेशेंस के साथ आपको करना है, जिससे कि आपका जो पूरा पूरा केक बहुत ही क्लीन लुक आए केक पर। ये देखिए, इस तरह से आप उसको स्मूथ कर लीजिएगा। आप चाहें तो पिंक कॉम्बिनेशन का भी ले सकते हैं, पिंक फेस भी यूज़ करते हैं, और अदरवाइज़ आप ये भी कर सकते हैं कि आप वाइट ही रहने दीजिए केक को, सांता क्लॉज के फेस का सेक्शन आप वाइट ही होने दीजिए, वो भी आप कर सकते हैं, नो इश्यूज़। अगर आपके पास कलर्स नहीं है तो आपको परेशान नहीं होना है। Whatever you have you can do with that. छोटी छोटी चीज़ें आप चेंज कर सकते हैं। This is totally my idea. अभी थोड़ी देर में वो सेटल हो जाएगा अगर आपको थोड़ा सा इसमें लग रहा है कि बहुत यूनिफॉर्म नहीं है। अब देखिए, मैं इसका मुस्टैच बना रही हूँ सांता क्लॉज का, क्योंकि उनका वाइट कलर का मुस्टैच होता है और थोड़ी उभरी हुई सी है उनकी मुस्टैच, घनी सी है, तो ये मैंने स्टार नोज़ल से बनाया है। और स्टार नोज़ल से ही मैं उनके बियर्ड्स का सेक्शन, दाढ़ी का जो सेक्शन है उसको बना रही हूँ। और उनकी दाढ़ी थोड़ी कर्ली है, तो मैंने इस वजह से स्टार नोज़ल से मैंने कर्ल्स बना दिए हैं, जिससे कि वो ओरिजिनल सांता क्लॉज का जो फेस मास्क है उसका लुक आ सके। और यहाँ पर मैंने लिप्स अभी नहीं बनाए थे। अगर आपके पास फॉन्डेंट आपको यूज़ करना है then आप फॉन्डेंट को सर्कुलर कट करके वहाँ पे आप लगा दीजिए, और अदरवाइज़ आप रेड जेल ही लगा दीजिए अगर आपके पास फॉन्डेंट नहीं है। उसके बाद आप इस तरह से कर्ल्स बना दीजिए। अब आप देख रहे होंगे केक की जो वॉल है वो पूरी खाली है। अगर आपकी इच्छा है तो आप उसकी पूरे वॉल्स पे भी इनका थोड़ा सा दाढ़ी को ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। मैंने तो थोड़ा सा ही किया है क्योंकि ऑलरेडी इसमें काफ़ी क्रीम मैंने लगाया था और मैं बहुत ज़्यादा क्रीम नहीं लगाना चाह रही थी, because एक लिमिट तक ही मुझे लगाना था एज़ पर my order. अगर आप चाहें तो आप थोड़ा सा और उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। और कैप का सेक्शन जो है उधर भी आप रेड कलर को भी थोड़ा सा ड्रिपिंग के फॉर्म में आप डाल सकते हैं। फिर ये देखिए, ये मैंने आइज़ बनाई है जेल से, जहाँ पे मैंने पहले एक डॉट लगाया था, उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर रही हूँ।
मैं थोड़ा सा सेक्शन इसका शूट नहीं कर पाई हूँ, उसको आपको खुद से करना होगा। मैंने नोज़ बनाई है सांता क्लॉज़ की रेड कलर से, क्रीम में रेड कलर मिक्स करके, वो आपको फाइनल रिज़ल्ट में दिख जाएगा। वो मेरे से शूट होना मिस हो गया है। और थोड़ा सा मैंने फिर ब्लैक कलर से हाईलाइट कर दिया, आउटलाइनिंग दे दी है। ये अभी आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए, ये फाइनल मेरा जो फाइनल रिज़ल्ट है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए और लाइक देना मत भूलिएगा। मेरे चैनल पे और भी बहुत ही बेहतरीन केक्स हैं और बहुत ईज़िली बनाने वाले हैं। Please follow those methods also and subscribe to my channel and don't forget to subscribe to my channel, it's Nidhi's bright bakery. और आप जाते जाते लाइक ज़रूर दीजिएगा और मेरे बाकी वीडियोस भी ज़रूर देखिएगा, आप उसमें बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। Okay, bye, thank you for watching.